माइ फ्रेंड्स रुपानीस किचन में आपका स्वागत हैं। आज हम बनाने वाने हैं सिवेये की खीर लेकिन रबडी स्टाइब में। यह देखे कितनी गाड़ी बनी है। देखे इसके लिए सामग में क्या लगती है। मैंने एक कटोरी सिवेया नहीं है। यह रोस्टेट सिवेया है। और मोस्त एक कटोरी शक्कर ली है। ट्राइफ्रूट्स लिए है। केसर लिया है। यह मैंने ट्राइफ्रूट्स का पाउडर बनाया है। काजू और बदाब का। इससे हमें रबडी का एफेक्ट लेगा, तो देखते हैं आगे की रेसिपी, मैंने एक लिटर दूद दिया है, तूद अच्छे से उबाल आने के बाद, ये देखे, हम इसमें सेवई आडा देगे, इसको उबलने देना है, थोड़ी देर के लिए, अभी सिवेया डालने के बाद, इसको उबाल आया है, हम इसमें अभी शक्कर डालेंगे, शक्कर डालके हमें अच्छे से चलाना है, फिर इसमें हमने जो कैशू और पदाम का पाउडर बनाया है, वो डाल देगे, अच्छे से मिक्स करके, अभी हम इसमें इलाइची पाउडर डालेंगे, इसमें किश्मिश डालेंगे, और थोड़ी दे रुपा देंगे, यह देखिए, खीर तयार है, इसे थंडा करके, काला है, मैं इस पर केसर डग देखिए, यह देखिए, खीर अच्छे से तयार है, हमें ऐसे ही इसे थोड़ी दिल उपरते रहने देना है, और फिर थंडा होने के बाद, यह बिल्कुल रेडी है, यह देखिए, अभी थंडी होने के बाद, यह खीर एक तम से गाड़ी हो गी है, जैसे रबडी हो, देखिए, खीर खाने के लिए देखिए, रबडी स्टाइल सिवैया खीर तयार है, एकदम गाड़ी और टेस्ट, स्टाइल